हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। जैसे ही गवर्नमेंट वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी होता है, आप लोगों के लिए वीडियो बना दिया जाता है। नई सरकारी शिक्षक भर्ती परमानेंट पोस्ट रहने वाली है। वेतनमान इसमें 35,400 से लेकर 1,12,400 तक रहेगा। लेवल 6 के अकॉर्डिंग सैलरी और साथ में जो है पेंशन भी जो है इसमें मिलने वाली है। आयु सीमा 21 से लेकर 42 ईयर तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। तो ये जो है नोटिफिकेशन विज्ञापन की ही जो है कटिंग है, वेतनमान, आयु सीमा और पद का स्वरूप। यहाँ पर फ्रेशर बिल्कुल एलिजिबल रहेंगे। आप बीएड किए हुए हैं, बीटीसी, डीएड, डीएलएड किया हुआ है तो बिल्कुल एलिजिबल रहने वाले हैं। बाहरी राज्य के कैंडिडेट भी जो है इसमें आवेदन कर पाएंगे। चलिए देख लेते हैं, पूरा नोटिफिकेशन चेक करेंगे, सारी चीज़ें जानेंगे कैसे जो है इसमें आवेदन करना है, लास्ट डेट क्या रहने वाली है। वेतनमान मैंने आप लोगों को बता दिया, लेवल 6 के अकॉर्डिंग सैलरी रहेगी। आयु सीमा जो है इसमें 42 ईयर मैक्सिमम है। पद का स्वरूप अराजपत्रित, ये अस्थायी पता नहीं अ, क्यों लिख दिया है। बाकी जो है जब पेंशन है तो इसका मतलब स्थायी है। अनिवार्य अर्हता इसमें क्या मांगी गई है, तो इसमें जो है संबंधित विषय में स्नातक ग्रेजुएशन एवं सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त द्विवर्षीय प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में डिप्लोमा, डीएलएड, बीटीसी, बीएसटीसी, बीएलएड स्नातक के साथ में जो इंटरमीडिएट, अ, जो 4 वर्षीय प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में होता है स्नातक, ये हो सकता है, या फिर स्नातक की उपाधि संबंधित विषय में और शिक्षा शास्त्र में 2 वर्षीय डिप्लोमा स्पेशल एजुकेशन वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो है ctet पेपर 1 आपका उत्तीर्ण होना ज़रूरी होगा। यहाँ पर जो है अलग-अलग पोस्ट हैं, तो जिसमें सहायक अध्यापक प्राइमरी की जो वैकेंसी है, विभाग का नाम क्या है, जनजाति कल्याण विभाग, तो ये PRT की वैकेंसी है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी है, तो 15 है, जिसमें अनुसूचित जाति की 2 है, अनुसूचित जनजाति की 1 है, अनुसूचित पिछड़ा वर्ग 2 है, ठीक है। उसके बाद जो है अनारक्षित वर्ग की इसमें 8 वैकेंसी है। उसके बाद जो है एक और पोस्ट है कंप्यूटर टीचर्स के लिए, कुल पद 12 हैं। इसमें कौन-कौन आवेदन कर पाएंगे, सैलरी इसमें लेवल 7 के अकॉर्डिंग है, 42 ईयर तक के कैंडिडेट। इसमें भी जो है सैलरी के साथ में पेंशन रहने वाली है। ये अस्थायी क्यों लिख देते हैं पता नहीं। बाकी जो इसमें अराजपत्रित अंशदायी पेंशन, पेंशन तभी मिलती है जब आप रिटायर्ड होते हैं, तो परमानेंट ही रहने वाली है। कंप्यूटर, अ, टीचर की जो वैकेंसी है तो ग्रेजुएशन के साथ में जो है बीएड मांग रहे हैं, बीएड या फिर एलटी डिप्लोमा होना चाहिए। बीटेक या बीई उपाधि वाले भी आवेदन कर सकते हैं। ctet या यूटेट पेपर 2 आपका उत्तीर्ण होना ज़रूरी है, ठीक है।
फोर्थ नंबर पर लिखा है इन्होंने, प्रशिक्षण पाठ्यक्रम राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद से मान्यता प्राप्त होना अनिवार्य होगा। तो ये जो है, जो अनिवार्य अर्हता थी वो मैंने आप लोगों को बता दी। बाकी अधिमान, अधिमानी अर्हताओं में जो भी जिन्होंने प्रादेशिक सेना में दो वर्ष का जो है सेवा दिया है या फिर बीएससी प्रमाण पत्र है राष्ट्रीय कैडेट कोर का, तो उनके लिए थोड़ी छूट रहेगी। लिखित परीक्षा होगी। वैकेंसी कहाँ से जारी की गई है? तो ये जो वैकेंसी है उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा जारी की गई है आठ नवंबर 2024। अभी आवेदन स्टार्ट नहीं है, अभी आवेदन स्टार्ट होंगे 14 नवंबर 2024 से, दो तीन दिन बाद ही जो है स्टार्ट हो जाएंगे। ग्रुप सी की जो है ये सीधी भर्ती है, एक एग्ज़ाम और सिलेक्शन। लास्ट डेट क्या रहेगी तो 10 दिसंबर 2024 है। लिखित परीक्षा की जो डेट है 23 फरवरी 2025 है, ठीक है। अब जो है बाहरी राज्य के कैंडिडेट जो है यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, लेकिन इन्होंने जो है तीन, यहाँ पर तीन या चार, चार इन्होंने शर्त रखी है जिसमें से एक का होना ज़रूरी है, केवल एक का होना, ठीक है। वो कौन कौन सी शर्त हैं? तो अभ्यर्थी का उत्तराखंड राज्य में स्थित किसी सेवायोजन कार्यालय में आवेदन पत्र प्राप्ति की अंतिम तिथि तक, तो 10 दिसंबर से पहले, 10 दिसंबर से पहले पहले अगर आपने वहाँ के किसी सेवायोजन कार्यालय में पंजीकरण करवा लिया, रजिस्ट्रेशन करवा लिया, तो आप यहाँ पर जो है बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। जब आपको यहाँ का मूल निवास या स्थायी निवास प्रमाण पत्र जो है इसकी आवश्यकता नहीं है। अगर आप ये कंडीशन पूरा नहीं कर पा रहे हैं बाहरी राज्य के कैंडिडेट के लिए, तो ये काफ़ी अच्छा रहेगा जो इन्होंने फर्स्ट जो कंडीशन रखी है। दूसरा कंडीशन है अभ्यर्थी उत्तराखंड राज्य का मूल निवास या स्थायी निवास प्रमाण पत्र धारक हो। अब ये तो वहाँ के जो कैंडिडेट है जो वहाँ पर रह रहे हैं, जिनके पास मूल निवास प्रमाण पत्र है या फिर आ, किसी भी वजह से जो है वहाँ जाकर रहने लगे और उसके बाद उन्होंने स्थायी निवास प्रमाण पत्र बनवा लिया, तो यहाँ पर फॉर्म आप फिल कर पाएंगे। तीसरा क्या है कि उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की परिधि के बाहर समूह ग की सीधी भर्ती के पदों पर भर्ती हेतु आवेदन करने के लिए वही अभ्यर्थी पात्र होगा जिसने अपनी हाई स्कूल एवं इंटरमीडिएट टेंथ या ट्वेल्थ अथवा इनके समकक्ष स्तर की शिक्षा उत्तराखंड राज्य में स्थित मान्यता प्राप्त संस्थानों से उत्तीर्ण की हो, ठीक है। तो आपने हाई स्कूल या इंटरमीडिएट या फिर कोई समकक्ष स्तर की शिक्षा, अब कई कैंडिडेट जो कि बीएड कर लेते हैं, दूसरे राज्यों में जाकर बीएड करते हैं, तो वहाँ से उत्तीर्ण की हो तो भी आप जो है इसमें आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। फोर्थ क्या लिख रहे हैं कि शासन के पत्रांक के अनुसार जो व्यक्ति पूर्व से ही राज्य अधीन सेवाओं में सेवायोजित है, किंतु इस विज्ञापन में विज्ञापित पदों के सापेक्ष आवेदन करने की इच्छुक है, उनके लिए सेवायोजन कार्यालय में पंजीकरण की आवश्यकता नहीं है। तो ये चार जो है इन्होंने कंडीशन रख दी है, अगर इनमें से कोई एक आप पूरा करते हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। मुझे तो बाहरी राज्य के कैंडिडेट के लिए ये ज़्यादा सही रहेगा कि 10 दिसंबर से पहले जो है, अब ये समय है तो आप लोग जो हैं पूरा एक महीने का जो है आप लोगों को समय मिल रहा है। किसी भी सेवायोजन कार्यालय में जो है आप लोग रजिस्ट्रेशन करवा लें, आप यहाँ पर अगर आवेदन करने के इच्छुक हैं। बाकी यहाँ पर जो है बस भारत का नागरिक को होना ज़रूरी है इस सेवा में किसी पद पर सीधी भर्ती के लिए जो भी अभ्यर्थी आवेदन करेंगे। आरक्षण की सुविधा तो उत्तराखंड के कैंडिडेट को ही रहेगी, चाहे वो आयु की बात हो। अब जो है इसमें इन्होंने लिखित परीक्षा के अकॉर्डिंग ही जो है सिलेक्शन होगा। तो ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने के चरण हैं, जो आवेदन फॉर्म फिल करेंगे तो ये एक एक स्टेप जो है फॉलो करना है और फॉर्म फिल करना है, ठीक है। शुल्क यहाँ पर क्या लग रहा है, तो शुल्क जो है यहाँ पर तीन सौ रुपये लग रहा है अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, और चाहे उत्तराखंड के निवासी हों सामान्य कैटेगरी वाले या फिर बाहरी राज्य के हों। उत्तराखंड राज्य के ओबीसी कैटेगरी का भी जो है three hundred rupees, S C S T E W S की जो है वन फिफ्टी है, बस डेढ़ सौ रुपये ही है। दिव्यांग अभ्यर्थी की डेढ़ सौ रुपीज़ है, अनाथ की ज़ीरो है, ठीक है। ट्वेंटी नाइन पेजेस की पीडीएफ फाइल है। फॉर्म फिल करने से पहले जो जानना ज़रूरी था वो मैंने आप लोगों को बता दिया। सिलेबस इन्होंने दिया है, ये जो पोस्ट है प्राइमरी टीचर्स की या असिस्टेंट टीचर की, तो इसमें इन्होंने जो है सिलेबस पूरा दिया हुआ है, इसे आप देख सकते हैं। और ये इस पीडीएफ फाइल को पढ़ने के लिए जो लिंक आप लोगों को प्रोवाइड किया जाएगा इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वो आप देख लेंगे, ठीक है। बिल्कुल परमानेंट सरकारी नौकरी है। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है W W W dot triple S C dot U K dot government dot in, चाहे गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं आप।